तो हे गाइस, आज मेरे पास में दो MPCB पड़ा हुआ है, दो auxiliary इसके पड़े हुए हैं, है ना। और इस MPCB का कहाँ हम इस्तेमाल करते हैं, कैसे जो है कि एम्पियर हम इसका सेट करते हैं, किस काम में हमको MPCB आता है, auxiliary हम क्यों इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो इस वीडियो में पूरा आपको फुल में डिटेल बताने वाला हूँ। तो इसीलिए जो है कि आप इसको जो है कि वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड ही वीडियो में बनाते रहता हूँ। तो आइए फिर देरी ना करके हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप मेरे पास में देख रहे हैं दो जो MPCB पड़ा हुआ है। आपको मार्केट से जब आप लेने जाते हैं तो कुछ इस तरीके से ये सब लगा नहीं मिलेगा, कुछ इस तरीके से आपको MPCB मिलता है, ठीक है। MPCB का मतलब ये होता है कि motor protection circuit breaker हम इसको बोलते हैं, ठीक है। हमको कि motor को जो है कि हम क्या करते हैं कि जैसे कि आप अगर कहीं ऑयलर लगाते हैं, overload रिले लगाते हैं, है ना, अगर वो नहीं है तो MPCB हम लगाते हैं। कि ये क्या होता है, जैसे कि हम motor को कोई अगर मान लीजिए कि तीन एम्पियर का motor है तो हमने उसका कोई जो लोड लेता है हमारा, तो हम उसको क्या करते हैं कि हम एक वैल्यू सेट करते हैं, जिससे क्या होता है कि motor अगर हमारा ज़्यादा अगर हमारा करंट लेता है तो जब इस तरीके से हम इस पोजीशन में रखेंगे तो motor हमारा ये जो है कि पावर हमको यहाँ से इनलेट होके यहाँ से आउटलेट हो जाएगा। यहाँ पे स्टार्ट लिखा हुआ है, यहाँ पे स्टॉप लिखा हुआ है, ठीक है। और जैसे ही अगर हमारा motor ट्रिप होता है तो कुछ इस तरीके से होता है motor ट्रिप, ठीक है। और हम जब क्या करते हैं, जैसे कोई हमारा एम्पियर वगैरह सेट करना होता है तो हम देखिए एक रेंज होता है, और बाकी चीज़ों में जैसे MCB होता है तो उसके अंदर रेंज नहीं होता है, MCB या चार एम्पियर के मिलेगा या छः एम्पियर का आपको मिलेगा। लेकिन ये सब चीज़ें जैसे कि एक रेंज हम सेट कर सकते हैं, जैसे अपने आपके पास में ज़्यादा आपके एम्पियर का आपने ले लिया है तो उसको अगर motor आपका छोटा है तो आप वहाँ पे एक सेट कर सकते हैं। तो देखिए ये 2.5 से लेके 4 तक है, है ना। अब ये क्या होता है कि जैसे कि ये आप एरिया देख रहे हैं, यहाँ से लेके जो आपको डायल जो दिख रहा है वो यहाँ 4 एम्पियर तक दिख रहा है, तो आपको इसी एरिया में आपको एक सेट करना है, ठीक है। एरो को आपको उसी एरिया में सेट करना है, इस एरिया में सेट नहीं करना है, नहीं तो आपका जो है कि ये वर्क नहीं करेगा, ठीक है, ट्रिप नहीं करेगा, ठीक है। इसमें भी कुछ सेम सिस्टम है इसी तरीके से, है ना। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो इस तरीके से आपको मार्केट से मिलता है ना, तो आपको कम से कम जो है कि दो auxiliary या तो एक auxiliary आपको सेट करना पड़ता है। अगर आपको कंट्रोल से अगर मान लीजिए ट्रिप का वायरिंग कर रहे हैं या ऑन ऑफ पुश बटन का वायरिंग कर रहे हैं, तो आपको जो है कि ट्रिप का कोई इसको से यहाँ से कंट्रोल का सप्लाई लेना पड़ता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कुछ इस तरीके के जो आपको auxiliary मार्केट से मिल जाता है, इसको फ्रंटबल जो है कि हम auxiliary इसको बोलते हैं। देखिए यहाँ पे मेरे पास में है एडिटर फ्रंटल जो है कि इसको N O N C contact होता है और एक साइड वाला आता है ना, तो उसको बोलते हैं साइड माउंट जो है कि auxiliary इसको बोलते हैं, ठीक है। ये भी एक N O N C contact आता है। अब मेरे पास में जो पड़ा हुआ है तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जब ये मार्केट से इस तरीके से मिलेगा ना, वीडियो लंबा हो रहा है तो आप पूरा वॉच कीजिएगा तो आपको समझ में आने वाला। तो एक लंबा जो अभी इस तरीके से जो है कि आपको डमी मिलता है, तो इस डमी को इस तरीके से आराम से इजीली निकाल दीजिए और है ना, निकालने के बाद से जो है कि आपको जो है कि इस तरीके से जो है कि अगर आपका माउंट है तो आपको रिमूव इस तरीके से करना है, ठीक है, है ना। नहीं माउंट है तो आप इस तरीके से अगर मार्केट से मिलता है तो जो आपको ये देखिए नाम, ये जो नंबर जो लिखे होते हैं ना, आप इसको टॉप में रखिए और रखने के बाद से कुछ यहाँ पे आप इस तरीके से थोड़ा सा जो है कि यहाँ पे रख के और पुश कर दीजिए, ये आप ये ईजिली बैठ जाता है, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे एक साइड साइड माउंट वाला जो होता है वो हम कैसे लगाते हैं। कुछ इस तरीके से आपको साइड माउंट का मिलेगा। यहाँ पे एक लॉक सिस्टम होता है, आप ये इसका टॉप में एक यहाँ पे इस तरीके से लगाएंगे, ठीक है, इस तरीके से लगा दीजिए। और लगाने के बाद जो है कि यहाँ पे आप इजीली इसको दबाइए और ये पुश कीजिए, इस पर एकदम ये सेट हो जाएगा, ठीक है। तो फिर हमको जो है कि हमको ज़रूरत नहीं पड़ता है, है ना। साइड वाला लगा सकते हैं या फ्रंट वाला लगा सकते हैं ना। तो ज़्यादातर आजकल ये कुछ इस तरीके से साइड वाला जो है कि इतना नहीं लगता, क्योंकि ये स्पेस पैनल में बहुत ज़्यादा लोग ले लेता है, तो इसीलिए लोग इस तरीके से आप फ्रंट वाला लगाते हैं। अब ये क्या होता है, एक एनसी होता है, एक एनओ होता है। अब जैसे मान लीजिए कि जैसे आपने क्या किया, आपका motor ट्रिप हो रहा है, तो motor ट्रिप होगा तो कैसे आपको जो है कि इसका अंदर में वायरिंग करना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि ये आपको अभी देखिए नॉर्मल पोजीशन में मान लीजिए कि ये स्टॉप में है, ठीक है, तो हमारा ये क्या है, एनसी कॉन्टैक्ट है। तो जब हम इसको मल्टीमीटर से हम कुछ सेट करके आपको दिखाते हैं, मैं मल्टीमीटर को जो है कि कंटिन्यूटी में सेट कर लिया हूँ, ठीक है। और कुछ देखिए इस तरीके से बीप की आवाज़ आ रही है। अब ये मेरा एनसी कॉन्टैक्ट है, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, एनसी कॉन्टैक्ट हो रहा है, और ये क्या है, एनओ कॉन्टैक्ट, एनओ कॉन्टैक्ट है। अब जैसे मान लीजिए कि आपने ये स्टार्ट किया, ठीक है, और आपका पावर यहाँ से इनलेट हो गया, यहाँ से आउटलेट हो रहा है, motor सडनली आपका ट्रिप हो गया, है ना। तो अभी तो ये एनओ में है, लेकिन जैसे ही यहाँ पे एक पावर लगा के दूसरा इंडिकेशन के लिए वायर लेके जाएंगे, जैसे ही आपका motor ट्रिप होगा तो ये एनसी में आ जाएगा, यानी कि आपको शो कर देगा वहाँ पे कि आपका motor जो है कि ट्रिप हो चुका है, ठीक है। और आप मान लीजिए अभी ये एनओ में है, ठीक है, एनओ में है, ठीक है। अभी जैसे ही ये ऑन करेंगे आपको तो ये एनसी हो जाएगा। तो यहाँ से क्या करते हैं हम लोग, ये जो अपना ऑन ऑफ पुश बटन जो है कि उसका जो कि हम सप्लाई यहाँ से लेके जाते हैं। अगर मान लीजिए motor आपका ट्रिप हो गया तो उसको सप्लाई नहीं जाएगा तो आपको motor ऑन ऑफ नहीं होगा। तो इसीलिए हम auxiliary को जो है कि यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, ताकि ये भी हमारा सेफ रहे, motor भी हमारा सेफ रहे, जिस मकसद के लिए हम लोग लगा रहे हैं, ठीक है। लेकिन देखिए अभी आपको हर एक मार्केट से अलग-अलग तरीके से मिल जाता है, जैसे तेरह एम्पियर से लेकर अट्ठारह एम्पियर तक है, मतलब जिस तरीके से आपको MPCB चाहिए उस तरीके से मार्केट में इजीली आपको मिल जाता है। तो I hope कि ये मेरा Video जो है कि थोड़ा सा अच्छा लगा होगा आपको। अगर Video थोड़ा भी आपको लिए हेल्पफुल होगा तो Video को जरूर है जो कि लाइक शेयर सब्सक्राइब जर-, जरूर कर लीजिएगा। और आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो पूछ भी सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूँगा। तो Video वॉच करने के लिए thank you.